हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूं एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन जीरा राइस और दाल फ्राई, जो खाने में बहुत टेस्टी होता है, बनाने में बहुत सरल होता है। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा जाएगा क्योंकि दोनों डिश मैं एक साथ बता रही हूँ, इसलिए प्लीज़ आप इसे पूरा देखिएगा। तो आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। यहाँ जीरा राइस बनाने के लिए मैंने लिया है दो ग्लास चावल, घी और मसाले में मैंने लिया है एक तेज़पत्ता, दो फूल चक्र लिए हैं, दो हरी मिर्च ली, एक दालचीनी का टुकड़ा और तीन छोटी हरी इलायची। उसके बाद मैंने लिया है एक स्पून जीरा। अब इसको मैं साइड में रख रही हूँ। अब दाल फ्राई बनाने के लिए मैंने तेल लिया है, टमाटर, प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट है, करिया पत्ती, धनिया पत्ती और ये रहर दाल एक कटोरी है। अब उसके लिए मैंने मसाले लिए हैं हल्दी, मिर्च पाउडर, जीरा सरसों, सूखी मिर्च, तेज़पत्ता, हरी मिर्च और कस्तूरी मेथी। अब मैं बनाना स्टार्ट कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने चावलों को धो लिया। ये दो ग्लास चावल है, मैं इसको धो के आधे घंटे के लिए भीगने रख दूँगी। और ये एक कटोरी रहर दाल है, इसको मैं प्रेशर कुकर में पका लूँगी बिना नमक और हल्दी के। अब मैंने गैस ऑन करके एक बर्तन में थोड़ा सा पानी रखा है गर्म होने के लिए। अब दूसरी उसमें मैं दाल फ्राई बनाने वाली हूँ। उसके लिए मैंने तेल डाला है। तेल गर्म होते साथ ही मैंने उसमें जीरा, सरसों और तेज़पत्ता डाल दिया है। अब मैंने उसमें डाला है करिया पत्ती। करिया पत्ती डाल के अब मैं इसमें डाल रही हूँ कटा हुआ प्याज। कटा हुआ प्याज डाल के हम थोड़ा सा मिला लेंगे। जीरा राइस और दाल फ्राई ये एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। जब भी हम लोग बाहर जाते हैं रेस्टोरेंट में खाने के लिए, चाहे हम कितना भी ऑर्डर करें, कोई भी स्पेशल डिश ऑर्डर करें, लास्ट में हम लोग ऑर्डर करते हैं जीरा राइस और दाल फ्राई, क्योंकि ये इसका कॉम्बिनेशन इतना परफेक्ट रहता है। हम रेस्टोरेंट में नहीं, हम इसको कभी भी खा सकते हैं। अब मैंने हरी मिर्च डाल के थोड़ा सा मिला लिया था। अब मैंने इसमें डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने आधा डाला है, आधा बचा के रखा है, वो मैं राइस में डालूंगी। अदरक लहसुन डाल के हमको अच्छे से मिलाना है, अदरवाइज़ वो नीचे कढ़ाई में लग जाएगा। अब मैंने उसमें डाले हैं टमाटर बारीक कटे। टमाटर डाल के मैं इसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मैं इसको अराउंड एक मिनट तक पकाई हूँ धीमी गैस पे। एक मिनट हो गया है। अब एक मिनट के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ मसाले। मसाले में सबसे पहले मैंने डाला है हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और अब यहाँ पे मैं डालूँगी थोड़ा सा नमक। नमक डालने से जो हमारे टमाटर है वो अच्छे से गल जाएंगे। अब मैंने इसमें नमक डाला है। नमक डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अब मेरे टमाटर अच्छे से गल गए हैं, मेरा मसाला भी काफ़ी अच्छे से पक गया है। अब मैंने इसमें डाला है कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी डालने से खुशबू बहुत अच्छे से आती है। अब ये हो गया है। अब मैंने इसमें पका हुआ दाल डाला है जो मैंने प्रेशर कुकर में पका के रखा था। दाल को मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और इसमें मैं डालूँगी पानी जो मैंने गर्म करने रखा था। पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी डाला है। आपको अगर ज़्यादा गाढ़ा चाहिए तो आप थोड़ा सा पानी की क्वांटिटी कम कर सकते हो और पतला चाहिए तो थोड़ा सा पानी का क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अब मैं पानी डाल के इसको पाँच मिनट उबलने रख दूँगी। पाँच मिनट हो गया है, मेरा दाल पक गया है। आप देख सकते हैं ये दिखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। अब मैं इसको लगाऊंगी तड़का। तड़का लगाने के लिए मैंने एक बर्तन रखा है, उसमें मैंने एक स्पून घी डाला है। घी से मैं तड़का लगा रही हूँ, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हो। जैसे मेरा घी गर्म हो गया, उसमें मैंने डाला है सूखी लाल मिर्च, जीरा और करिया पत्ती। जैसे ये तड़का गर्म हो जाएगा, इस तड़के को मैं जैसे ही कढ़ाई में डालूँगी ना, उसके तुरंत बाद ढक्कन लगा दूँगी, अदरवाइज़ इसका जो खुशबू है ना वो उड़ जाएगा। ऐसी मेरी मम्मी बोलती थी, तो मैं भी इसी को फॉलो करती हूँ। तो अब मेरा तड़का गर्म हो गया, गर्म होते साथ मैं इसको डालूँगी दाल के ऊपर। दाल के ऊपर डाल के मैं तुरंत ढक्कन बंद कर दूँगी। मेरा तड़का बन गया, मैंने इसको डाल दिया है। अब मैंने गैस का फ्लेम भी ऑफ़ कर दिया और गैस ढक्कन लगा दिया, सॉरी। अब उसके बाद मैं उसके ऊपर डाल रही हूँ धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डाल दिया है। अब मेरा दाल कम्प्लीटली रेडी है, आप देख सकते हैं ये दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है। अब मैं इसको उतार के दूसरा बर्तन रख रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे लिए चार ग्लास पानी। मेरा दो ग्लास चावल था इसलिए मैं चार ग्लास पानी ले रही हूँ। मैं बर्तन में बना रही हूँ इसलिए चार ग्लास। अगर कुकर में बनाएंगे तो हमको आधा ग्लास पानी कम लेना है। अब इन पानी में मैं डालूँगी मेरे मसाले। मसाले में मैंने डाला है दो हरी इलायची, दालचीनी, फूल चक्र और एक तेज़पत्ता। अब मैं इसको ढक के पकने बॉईल होने दूँगी। अब दूसरी जगह पे मैंने एक और बर्तन रखा है, इसमें मैंने डाला है घी। मैं एक स्पून घी डाली हूँ। jeera rice के लिए मैं घी यूज़ करती हूँ, आप चाहो तो तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने उसमें एक फूल चक्र डाला और एक हरी इलायची। अब मैं इसको थोड़ा सा गर्म होने दे रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें डाली हूँ एक स्पून जीरा। जीरा डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद मैंने इसमें डाली कटी हरी इलायची, हरी मिर्च। हरी मिर्च डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद जो अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने आधा बचा के रखा था वो इसमें डाल रही हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के थोड़ा सा ही हमको मिक्स करना है। अब उसके बाद मैं जो चावल भिगाई थी उसको मैंने छान लिया है। छान के मैं बर्तन में डाल रही हूँ। डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। हमको यहाँ पे बहुत ज़्यादा भी नहीं मिक्स करना है, अदरवाइज़ हमारे चावल टूट जाएंगे। यहाँ पे मैं नॉर्मल रेगुलर राइस यूज़ की हूँ, जो घर में मैं यूज़ करती हूँ ये एच एम टी राइस है। आप चाहो तो बासमती राइस भी यूज़ कर सकते हो। अब मेरे चावल अच्छे से भुन गए हैं। उसके बाद मैं उसमें डाल रही हूँ पानी, वही पानी जिसमें मैंने मसाले डाल के बॉईल होने रख दिए थे। मैं इनको छान के डाल रही हूँ। इसमें मसाले नहीं डालूँगी क्योंकि इसका स्वाद और सुगंध पानी में आ चुका है। अब मेरा इसको पानी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके मैं इसमें डालूँगी नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक स्पून नमक डाला है। नमक डाल के मैं इसको एक बार अच्छे से मिक्स करके मैं इसको ढक कर पाँच मिनट तक पकने दूँगी, या तब तक जब तक इसका पानी पूरी तरह सोख नहीं जाएगा। मैंने ढक्कन रख दिया है। मेरा चावल अच्छे से पक रहा है। मैं बीच में एक बार इसका ढक्कन निकाल के चेक करूँगी मेरा चावल पका कि नहीं। मैंने ढक्कन निकाल के चेक किया, अब इसमें काफ़ी सारा पानी बचा है। मैं इसको फिर से ढक दूँगी। ढक के मैं थोड़ी देर और पकने दूँगी।
एक मिनट बाद मैं ढक्कन निकाल के देख रही हूँ तो यहाँ पे मेरा चावल का पानी अच्छे से गल गया, पूरा सूख गया। यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा था। अब मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर बचा है। अब यहाँ पे मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर, सॉरी, स्लो कर दूँगी। स्लो करके मैं ढक्कन लगा के नियर अबाउट एक मिनट तक और रहने दूँगी। एक मिनट हो गया है। आप देख सकते हैं मेरा चावल कम्प्लीटली रेडी है। ये एकदम खिला खिला बना है और इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है क्योंकि मैंने इसको घी से बनाया। अब मैंने इसके ऊपर धनिया पत्ती डाल के गार्निश किया। अब मेरा दाल फ्राई, जीरा राइस दोनों रेडी है। मैं इसको सर्व कर रही हूँ। एक ऐसा डिश है जिसे बनाने में बहुत कम समय लगता है और सबसे बड़ी बात इसमें मसाले बहुत कम लगते हैं और खाने में बहुत टेस्टी रहता है। तो आप भी इस डिश को बना के देखिए और कमेंट सेक्शन में बताइए आपको कैसा लगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन क्लिक करें ताकि मेरी आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.